हेलो, गुड मॉर्निंग, जोहार। मैं संजय और आप देख रहे हैं news jharkhand. चलिए जानते हैं आज के मुख्य पच्चीस बड़ी खबरों को।
आज सत्ताईस फरवरी को शुरू होगा झारखंड विधानसभा का सत्र। तीन मार्च को पेश होगा अगले वित्त वर्ष का बजट। झारखंड विधानसभा का बजट सत्र आज सोमवार से आरंभ होगा। इसकी शुरुआत विधानसभा अध्यक्ष के आरंभिक वक्तव्य से होगी। इसके बाद राज्यपाल सी पी राधाकृष्णन का अभिभाषण होगा। वे राज्य सरकार की उपलब्धियां सदन के समक्ष रखेंगे। विधानसभा के पटल पर आगामी वित्त वर्ष का बजट तीन मार्च को राज्य सरकार के वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव प्रस्तुत करेंगे। चौबीस मार्च तक चलने वाले इस सत्र के दौरान राज्य सरकार कई महत्वपूर्ण विधेयक सदन के पटल पर रख सकती है। इस दौरान नियोजन नीति को लेकर भी सरकार अपना रुख स्पष्ट करेगी। उल्लेखनीय है कि हाईकोर्ट ने इसे निरस्त कर दिया है, जिसके बाद विभिन्न सरकारी विभागों में नियुक्ति की प्रक्रिया बाधित हो गई है। राज्य सरकार इसे लेकर चिंतित है। सरकार ने नियोजन नीति पर आम राय बनाने की कोशिश भी की है। इसके तहत सात लाख से ज्यादा युवाओं से राय शुमारी की गई है। इसमें उनका पक्ष जानने की कोशिश की गई है ताकि सर्वमान्य हल निकाला जा सके। संभावना है कि सरकार इस नीति को सत्र के दौरान अंतिम रूप देगी। सत्र के दौरान पक्ष विपक्ष में टकराव भी जो है प्रबल दौरान अंतिम रूप देगी। सत्र के दौरान पक्ष विपक्ष में टकराव की भी प्रबल संभावना है। रामगढ़ उपचुनाव आज, वोटिंग कराने के लिए पोलिंग टीम रवाना, काफी संख्या में महिला कर्मी है शामिल। रामगढ़ विधानसभा उपचुनाव को लेकर आज सत्ताईस फरवरी को मतदान होना है। रविवार को रामगढ़ कॉलेज परिसर से सेक्टर अधिकारी और पोलिंग पार्टी को रवाना किया गया। मौके पर मौजूद डी सी माधवी मिश्रा ने मतदान कार्य में लगे दो हज़ार पच्चीस कर्मचारियों को शांतिपूर्ण व कदाचार मुक्त चुनाव संपन्न कराने की बात कही। डी सी ने सभी कर्मचारियों को शुभकामनाएं देते हुए रवाना किया। डी सी ने बताया है कि रामगढ़ विधानसभा में कुल तीन लाख पैंतीस हजार सात सौ चौंतीस मतदाता हैं, जिनमें एक लाख तिहत्तर हजार पाँच सौ पचास पुरुष एवं एक लाख बासठ हजार एक सौ चौरासी महिला मतदाता है। डी सी माधवी मिश्रा, एस पी पीयूष पांडे सहित अन्य वरीय अधिकारियों ने डिस्पैच सेंटर पर उपस्थित रहकर कार्यों का जायजा लिया। डी सी ने मतदान कर्मियों को उपलब्ध कराई जा रही सामग्रियों व अन्य कार्यों का जायजा लेने के क्रम में सभी सेक्टर दंडाधिकारियों एवं मतदान पदाधिकारियों को शांतिपूर्ण एवं कदाचार मुक्त तरीके से मतदान संपन्न कराने के लिए शुभकामनाएं दी। आपको बता दें कि आज सत्ताईस फरवरी को प्रातः सात बजे से शाम पाँच बजे तक मतदान होना है। कुल दो सौ तैंतीस भवनों में चार सौ पाँच मतदान केंद्र बनाए गए हैं। इधर मतदान कर्मियों एवं मतदान सामग्रियों को सुरक्षा उपलब्ध कराने के लिए पर्याप्त संख्या में पुलिस बल की उपलब्धता सुनिश्चित कराई गई है। बजट सत्र में विपक्ष के हर सवाल का सत्ता पक्ष देगा करारा जवाब, रणनीति तय। बजट सत्र को लेकर सत्तारूढ़ महागठबंधन के नेताओं की बैठक रविवार को कांके रोड रांची स्थित मुख्यमंत्री आवास में हुई। सत्ता पक्ष के मंत्री एवं विधायक दल की बैठक की अध्यक्षता मुख्यमंत्री hemant soren ने की।
इसमें बजट पेश किए जाने की तैयारी के साथ विपक्षी दलों के सवालों और रणनीतियों का तोड़ निकालने पर भी विचार विमर्श हुआ। सभी मंत्री और विधायकों ने कहा कि वे सदन में विपक्ष के हर सवाल का करारा जवाब देने को पूरी तरह से तैयार हैं। बैठक में मंत्री बन्ना गुप्ता, सत्यानंद भोक्ता, हफीजुल हसन, बादल पत्रलेख, विधायक दीपिका सिंह पांडे, सीता सोरेन, कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर और यू पी ए के कई नेता मौजूद थे। पी एम मोदी से मिले राज्यपाल सी पी राधाकृष्णन, राज्य के विकास पर हुई चर्चा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से रविवार को झारखंड के राज्यपाल सी पी राधाकृष्णन ने मुलाकात की। उन्होंने नई दिल्ली में पी एम से मुलाकात कर उन्हें गौरी शंकर की प्रतिमा भेंट की। इस दौरान उन्होंने राज्य के विकास से संबंधित विभिन्न विषयों पर चर्चा की। बता दें कि सी पी राधाकृष्णन ने अठारह फरवरी को झारखंड के राज्यपाल के रूप में शपथ लिया था।
खबरों में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दे, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर।
आज सत्ताईस फरवरी को होगी बी जे पी विधायक दल की बैठक। बजट सत्र को लेकर बनेगी रणनीति। बजट सत्र को लेकर सत्ताईस फरवरी यानी आज बी जे पी विधायक दल की बैठक होगी। दोपहर एक बजे से यह बैठक प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश की अध्यक्षता में होगी। इसमें विधानसभा के बजट सत्र को लेकर चर्चा होगी। वहीं बी जे पी hemant soren को घेरने के लिए अपनी रणनीति बनाएगी। जानकारी हो कि झारखंड विधानसभा का बजट सत्र आज सत्ताईस फरवरी से शुरू होने जा रहा है। सत्र के दौरान राज्य सरकार तीन मार्च को वित्त वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस का बजट पेश करेगी। बजट सत्र तेईस मार्च तक चलेगा। सत्र के बीच में ही होली का अवकाश भी होगा। बजट सत्र के दौरान सरकार कई महत्वपूर्ण विधेयक भी लाएगी। बजट के पूर्व चालू वित्त वर्ष के तृतीय अनुपूरक बजट भी लाया जाएगा। झारखंड के डॉक्टर एक मार्च को रहेंगे हड़ताल पर। राज्य में चिकित्सकों पर हो रहे हमले से झांसा में आक्रोश है। हाल के दिनों में हुई घटना को लेकर इंडियन मेडिकल एसोसिएशन झांसा और सरकारी डॉक्टरों की आपातकालीन बैठक रविवार को I M A भवन में हुई, जहां डॉक्टरों का आक्रोश फूटा। I M A और झांसा की हुई संयुक्त बैठक में यह निर्णय लिया गया है कि राज्य भर के डॉक्टर एक मार्च को हड़ताल पर रहेंगे। गढ़वा में डॉक्टरों से मारपीट की घटना को लेकर आंदोलन तेज कर दिया गया है। गढ़वा में डॉक्टर पहले से ही अनिश्चितकालीन हड़ताल पर हैं। इमरजेंसी सेवाओं को छोड़कर अब पूरे राज्य में आंदोलन की तैयारी है। डॉक्टरों का कहना है कि जामताड़ा, धनबाद, हजारीबाग की घटना के बाद भी सरकार की ओर से आरोपितों के खिलाफ कोई एक्शन नहीं लिए जाने से वे आक्रोशित हैं। डॉक्टरों के प्रति सरकार का रवैया उदासीन है, इसलिए उन्हें ऐसा कदम उठाना पड़ रहा है। तीन दिवसीय निःशुल्क शिविर में दो सौ पचास विकलांगों को मिला लाभ। रांची में श्री भगवान महावीर विकलांग सहायता समिति संस्था पिछले छह वर्षों से विकलांग एवं जरूरतमंद लोगों को मदद पहुंचा रही है, जिसके माध्यम से शारीरिक रूप से विकलांग लोगों को काफी लाभ मिल रहा है। संस्था द्वारा रांची के तेतरटोली में तीन दिवसीय निःशुल्क शिविर का आयोजन किया गया। शिविर के अंतिम दिन रविवार को दो सौ पचास विकलांग और जरूरतमंद लोगों को लाभ पहुंचाने का काम किया।
रांची रेलवे स्टेशन से सत्रह किलो गांजा बरामद, दो तस्कर गिरफ्तार। रांची पुलिस नशे के कारोबारियों पर शिकंजा कसने के लिए लगातार चेकिंग अभियान चला रही है। इसी दौरान गुप्त सूचना के आधार पर जी आर पी एवं सी आर पी की टीम ने रांची रेलवे स्टेशन के प्लेटफार्म नंबर एक से दो गांजा तस्कर को दबोच लिया, जिसके पास से सत्रह किलो गांजा बरामद किया गया। पुलिस ने दोनों को न्यायिक हिरासत में जेल भेज दिया। वहीं मामले में पांच लोगों को नामजद अभियुक्त बनाया गया। पुलिस सभी अभियुक्तों की तलाशी में जुट गई है। शादी समारोह से घर लौट रही नाबालिग से गैंगरेप, दो घंटे के अंदर सभी पांच आरोपी गिरफ्तार। झारखंड के गुमला जिले के घाघरा प्रखंड की नाबालिग के साथ सामूहिक दुष्कर्म का मामला प्रकाश में आया है। घाघरा थाने में नाबालिग द्वारा केस दर्ज कराया गया। पुलिस ने मामला दर्ज कर महज दो घंटे के अंदर पांच युवकों को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। इस संबंध में एस डी पी ओ मनीष चंद्रलाल, थानेदार अमित कुमार चौधरी व एस आई अभिषेक कुमार ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर जानकारी दी। एस डी पी ओ ने बताया कि शनिवार को एक नाबालिग शादी समारोह में शामिल होने के लिए गई थी, जहां से शामिल होकर अपनी सहेली व एक दोस्त लड़का के साथ देर रात सहेली के घर लौट रही थी। इसी दौरान बीच रास्ते में पांच युवक आए और पीड़िता की सहेली व लड़का दोस्त को भगा दिया। जान से मारने की धमकी देकर नाबालिग को कुछ दूर झाड़ी में ले जाकर सामूहिक दुष्कर्म किया। इसमें दो नाबालिग के अलावा नवीन उरांव, बिंदेश्वर उरांव व लक्ष्मी उरांव शामिल हैं। जैसे ही पांच युवकों ने पीड़िता की सहेली व लड़का दोस्त को वहां से भगाया, इसके बाद दोनों ने वापस लौटकर घटना की सारी जानकारी ग्रामीणों को दी। इधर दुष्कर्म करने के बाद चार युवक फरार हो गए, जबकि एक युवक ने पीड़िता को वापस शादी वाले घर के आसपास छोड़कर फरार हो गया। रविवार की अहल सुबह नाबालिग पीड़िता घाघरा थाना आई और महिला पदाधिकारी एस आई जयश्री मिंज को घटना की जानकारी दी। इसके बाद थानेदार अमित कुमार चौधरी व एस आई अभिषेक कुमार के अलावा पुलिस के जवान त्वरित कार्रवाई करते हुए दो घंटे के अंदर सभी दुष्कर्मियों को गिरफ्तार कर लिया। पूछताछ के क्रम में सभी युवकों ने अपराध स्वीकार कर लिया है। इस संबंध में एस डी पी ओ ने बताया कि जिस लड़की के साथ दुष्कर्म हुआ है वह नाबालिग है। पॉक्सो एक्ट के तहत प्राथमिकी दर्ज कर जेल भेज दिया गया है। जी ट्वेंटी समिट में तीन जगह तैनात रहेंगे चिकित्सक। जी ट्वेंटी समिट के दौरान आपातकालीन स्थिति से निपटने के लिए Birsa Munda airport, Radisson Blu hotel और पतरातू रिसोर्ट रामगढ़ में एक सौ आठ एम्बुलेंस के साथ चिकित्सकों का दल तैनात रहेगा। रांची के सिविल सर्जन ने एम्बुलेंस के प्रबंधक, रिम्स, मेदांता अस्पताल व मेडिका प्रबंधन को पत्र लिखा है। सी एम ने निर्देश दिया है कि रिम्स के चिकित्सकों की टीम एयरपोर्ट में, मेडिका के चिकित्सक रेडिसन ब्लू व मेदांता के पतरातू रिसोर्ट में मौजूद रहेंगे। संबंधित प्रबंधन ने डॉक्टर और कर्मियों के साथ एम्बुलेंस चालक का पूरा ब्यौरा सत्ताईस फरवरी तक देने को कहा है। विधानसभा का बजट सत्र के दौरान ही जी ट्वेंटी की बैठक, पुलिस के सामने दोहरी चुनौती, सुरक्षा प्लान तैयार।
झारखंड विधानसभा का बजट सत्र सत्ताईस फरवरी से आहूत किया गया है। सत्र के दौरान सुरक्षा के इंतजाम काफी पुख्ता हैं। बजट सत्र को सुरक्षित संपन्न करवाने के लिए रांची पुलिस ने अपना प्लान भी तैयार कर लिया है। चूंकि इसी दौरान दो और तीन मार्च को जी ट्वेंटी देशों की बैठक भी रांची में होनी है। ऐसे में रांची पुलिस के लिए इस दोहरी जिम्मेदारी को निभाना एक कठिन टास्क होगा। रांची एस एस पी किशोर कौशल ने सी एम आवास से लेकर विधानसभा तक की सुरक्षा के लिए विशेष तैयारी की है। विधानसभा के बजट सत्र के दौरान सुरक्षा व्यवस्था चाक चौबंद रहे, इसके लिए पूरे परिसर में चार लेयर की सुरक्षा चक्र की व्यवस्था की गई है। पाँच सौ जवानों की तैनाती तो की ही गई है, इसके अलावा बीस इंस्पेक्टर और दस डी एस पी रैंक के अधिकारी भी सुरक्षा में तैनात रहेंगे। वहीं सत्र के दौरान विधानसभा और उसके आसपास के क्षेत्रों में भी सुरक्षा की चाक चौबंद व्यवस्था की जा रही है। सत्र के दौरान सुरक्षा में तैनात होने वाले सुरक्षा कर्मियों को कई तरह के निर्देश भी जारी किए गए हैं। सुरक्षा में किसी प्रकार की कोई गलती ना हो, इसका खास ख्याल रखा गया है। बजट सत्र के दौरान लोगों के साथ शालीनता और कुशल व्यवहार के साथ पेश आने का भी जवानों को टिप्स दिया गया है। विधानसभा के आसपास कई जगहों पर बैरिकेडिंग की भी व्यवस्था की जा रही है। सी एम को जनता से मांगनी होगी माफी, मुख्यमंत्री के जमीन में पैसे गाड़ने वाली बयान पर बोले दीपक प्रकाश। रामगढ़ उपचुनाव में जीत सुनिश्चित करने के लिए मुख्यमंत्री hemant soren जमकर प्रचार प्रसार किया। इस दौरान सभा को संबोधित करते हुए सी एम ने कहा था कि लोगों को अपना पैसा जमीन में गाड़ देना चाहिए, लेकिन बैंक में नहीं रखना चाहिए। उनके इस बयान पर अब राजनीति तेज हो गई है। विपक्ष सी एम के इस बयान पर मुखर है। मीडिया से बातचीत करते हुए कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने कहा है कि सी एम को अपने इस बयान को लेकर माफी मांगनी चाहिए। उन्होंने कहा है कि मुख्यमंत्री जैसे पद पर बैठे लोगों को इस तरह का बयान देना शोभा नहीं देता। पशुपालन विभाग ने Bard flu का कारण प्रवासी पक्षियों को बताया, कहा मृत पक्षी दिखने पर ना छुएं। झारखंड में Bard flu को लेकर अलर्ट जारी किया गया है। बोकारो में मुर्गियों की मौत के बाद पशुपालन विभाग ने इसे आउटब्रेक घोषित कर दिया था। अब इस फ्लू का कारण सामने आया है। पशुपालन विभाग ने Bard flu के फैलाव के लिए प्रवासी पक्षियों को जिम्मेदार ठहराया है। पशु स्वास्थ्य एवं उत्पादन संस्थान के कांके निदेशक के स्तर से सूचना जारी करते हुए कहा गया है कि Bard flu अत्यंत जो है संक्रामक विषाणुजनित रोग है या घरेलू एवं जो है जंगली पक्षियों को संक्रमित करता है। सितंबर से फरवरी तक इस रोग के संक्रमण की घटना पाई गई है। सूचना में आगे लिखा गया है कि प्रवासी पक्षियों, विशेष रूप से जलीय पक्षी, इस विषाणु के प्राकृतिक पोषक एवं स्रोत हैं। हालांकि सभी प्रवासी पक्षी संक्रमित नहीं होते हैं, इन्हें मारा नहीं जाना चाहिए। कहा है कि इनसे दूरी रखते हुए इसकी सूचना विभाग को दे। विभाग ने कहा है कि मृत पक्षी दिखने पर इसे ना छुएं, विभाग या स्थानीय निगम को बताएं। सिमडेगा की दो महिला फुटबॉलर भारतीय महिला फुटबॉल टीम के राष्ट्रीय कैंप के लिए चयनित। बीस से उनतीस मार्च तक बांग्लादेश में आयोजित अंडर सेवनटीन सैफ महिला फुटबॉल चैंपियनशिप दो हज़ार तेईस के लिए भारतीय महिला फुटबॉल टीम के राष्ट्रीय कैंप के लिए सिमडेगा की दो बेटियों विकसित बाड़ा और सोलिना डांग का चयन हुआ है।
Ranchi का तापमान दो दशमलव छह डिग्री गिरा, अब दो से तीन डिग्री बढ़ेगा झारखंड का पारा, मौसम विभाग ने की ये भविष्यवाणी। रांची का न्यूनतम तापमान दो दशमलव छह डिग्री गिर चुका है। अधिकतम तापमान में एक दशमलव आठ डिग्री की गिरावट के बाद जीरो दशमलव नौ डिग्री की वृद्धि दर्ज की गई है। पिछले चार दिनों के रिकॉर्ड पर गौर करेंगे तो पाएंगे कि झारखंड की राजधानी रांची के तापमान में धीरे धीरे गिरावट आ रही है। न्यूनतम तापमान में लगातार चार दिनों तक गिरावट दर्ज की गई है। वहीं अधिकतम तापमान तीन दिन तक गिरने के बाद उसमें थोड़ी वृद्धि दर्ज की गई है। भारत मौसम विज्ञान विभाग के मौसम केंद्र रांची ने कहा है कि आने वाले दिनों में झारखंड के तापमान में दो से तीन डिग्री की वृद्धि होने का अनुमान है। हालांकि न्यूनतम तापमान तथा अधिकतम तापमान में किसी बड़े बदलाव की संभावना नहीं है। सीनियर राष्ट्रीय महिला हॉकी चैंपियनशिप में झारखंड ने हरियाणा को हराकर जीता कांस्य। तेरहवीं हॉकी इंडिया सीनियर महिला राष्ट्रीय हॉकी चैंपियनशिप का आयोजन आंध्र प्रदेश के काकीनाडा में हो रहा है। रविवार को तीसरे और चौथे स्थान के लिए मैच खेला गया, जिसमें झारखंड की महिला टीम ने अपने प्रतिद्वंदी हरियाणा को दो एक गोल से पराजित कर कांस्य पदक पर कब्जा जमाया। झारखंड की टीम शुरू से ही हरियाणा टीम पर हावी रही। झारखंड की रोशनी डुंगडुंग पच्चीसवें मिनट और रेशमा सोरेंग ने उनसठवें मिनट में एक एक फील्ड गोल किए। भाजपा आर एस एस ने केवल शब्दों के मायाजाल में आदिवासियों व लोगों को फंसा रखा है। बंधु तिर्की। भारतीय जनता पार्टी और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ आर एस एस ने केवल और केवल शब्दों के मायाजाल में आदिवासियों सहित सभी लोगों को फंसा रखा है। उसने सरसों के दाने के बराबर भी आदिवासियों के हित का ध्यान नहीं रखा और न ही आदिवासियों के लिए कोई काम किया है। ये बातें झारखंड प्रदेश कांग्रेस कमेटी के कार्यकारी अध्यक्ष बंधु तिर्की ने रायपुर में चल रहे पचासवें राष्ट्रीय अधिवेशन में कही। उन्होंने कहा कि भाजपा की विचारधारा आदिवासियों को बिल्कुल भी स्वीकार नहीं है। अब तक आदिवासियों के उन्नयन और उनके सामाजिक आर्थिक विकास का ध्यान सिर्फ कांग्रेस ने ही रखा है। चक्रधरपुर में पशु तस्करों के खिलाफ छापेमारी, छब्बीस पशु जब्त, पशु तस्कर फरार। चक्रधरपुर पुलिस ने एक बार फिर पशु तस्करी को रोकने में सफलता हासिल की है। पुलिस ने छब्बीस पशुओं को पकड़कर चक्रधरपुर थाना में रखा है, लेकिन एक बार फिर पशु तस्कर पुलिस को चकमा देकर फरार हो गया। चक्रधरपुर थाना प्रभारी चंद्रशेखर प्रसाद ने एक टीम बनाकर छापेमारी अभियान चलाया। शनिवार रात लगभग ग्यारह बजे शहर के कमला गड़ाकू फैक्ट्री के समीप छब्बीस पशु को लेकर कुछ लोग जा रहे थे, तभी पुलिस ने छापेमारी की। रामगढ़ में ताला तोड़कर बीस लाख के जेवरात व नकद की चोरी। रामगढ़ जिले के गोला थाना क्षेत्र के हेमतपुर निवासी रंजन के घर का ताला तोड़कर बीस लाख रुपए के जेवरात एवं डेढ़ लाख रुपए नकद सहित अन्य कीमती सामानों की चोरी शनिवार की देर रात कर ली गई। इस संबंध में मकान मालिक के द्वारा गोला थाना में लिखित शिकायत की गई है। उन्होंने बताया है कि एक शादी समारोह में शामिल होने के लिए रांची गए थे। उन्होंने बताया है कि घर में लगे सी सी टी वी फुटेज में चोरी की घटना कैद हो गई है।
झारखंड में बड़ा हादसा, गैस सिलेंडर विस्फोट में एक ही परिवार के छह सदस्य घायल, एक बच्चे की मौत, चार की हालत नाजुक। खूंटी शहर के महादेव टोली में रविवार की शाम गैस रिसाव से हुए विस्फोट की चपेट में आने से एक ही परिवार के छह लोग घायल हो गए, वहीं एक बच्चे की मौत हो गई। घायलों में सिकंदर लाल, पत्नी नीलू देवी, बेटा सुमित लाल, सिकंदर के ससुर सुरेश लाल, स्नेहा कुमारी और सिवान शामिल हैं। मृतक की पहचान सिकंदर लाल के चार वर्षीय बेटे शुभम लाल के रूप में की गई है। घायल सिकंदर लाल, सुमित लाल, नीलू देवी और सुमित को रिम्स रेफर कर दिया गया है। घटना के संबंध में परिजनों ने बताया कि सभी खूंटी जिले के रनिया के हरा सुकू गांव निवासी है और खूंटी महादेव टोली में किराए के घर में रहते हैं। शुक्रवार को वे अपने गांव गए, रविवार की शाम को वापस खूंटी लौटे थे। इस दौरान जब वे दरवाजा खोलकर अंदर गए तो गैस रिसाव की गंध आई। इसके बाद किचन में जाकर रेगुलेटर की जांच कर रहे थे, तभी घर में विस्फोट के साथ आग लग गई, जिसकी चपेट में आने से सभी बुरी तरह से झुलस गए और घायल हो गए। आनन फानन में सभी को सदर अस्पताल पहुंचाया गया, जहां शुभम को मृत घोषित कर दिया गया। सिकंदर लाल, सुमित लाल, नीलू देवी और सुमित को रिम्स रेफर कर दिया गया। मामूली रूप से घायल स्नेहा कुमारी और शिवांश का सदर अस्पताल में ही इलाज किया गया।
तो ये थी आज की झारखंड के टॉप बड़ी खबरें। इसी तरह झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर देखने के लिए आप हमारे चैनल news jharkhand चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो आज के लिए बस इतना ही, हमें दीजिए इजाजत, फिर मिलते हैं नेक्स्ट न्यूज में।